दीपावली के मौके पर पूरा जिला त्यौहार के जश्न में डूबा है, लेकिन देवघर के सरसकुंज में रहने वाले अनाथ बच्चों और बुजुर्गों की क्या हालात है, दीपावली का मतलब उनके शब्दों में क्या है, घर परिवार से कोसों दूर रहते हुए वो कैसे त्यौहार मनाते हैं, देखिए विमलेंदु के साथ।
दीपावली का पर्व है, खुशियों का पर्व है, दियों का पर्व है। और ऐसे जगह से भी आपको रूबरू करवाना जहाँ के बच्चे दूर दराज इलाके के हैं, कहाँ के हैं, ये उन्हें भी ज़्यादा पता नहीं है और रहते हैं सरस कुंज में। आप हमारे पीछे जो ये बिल्डिंग देख रहे हैं, दरअसल ये सरस कुंज का छाँव आंचल बिल्डिंग कहलाता है, जहाँ जो बच्चियाँ हैं वो बच्चियाँ रहती हैं। वहाँ की बच्चियाँ हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं दीपावली पर्व का महत्व क्या है।
हम लोग हम सरस कुंज के सारे परिवार के साथ दिवाली मनाएँगे।
कुछ और आप बताओगे?
अच्छा लगता है जो भी।
देखिए, भले ही शब्द ना हो, क्या ये आ, कैमरे के सामने कहने में हिचक रही हो, लेकिन अंदर शब्दों का समंदर है, बहुत कुछ कहना चाहती है। हम आ पहुँचे हैं सरस कुंज के बगल वाले हिस्से में, जिसे छाँव बिल्डिंग कहते हैं। आप हमारे दाईं तरफ देख भी सकते हैं, ये छाँव बिल्डिंग है, जहाँ बुजुर्ग दंपति जो बेसहारा होते हैं, जिनका कोई सहारा नहीं होता है, वो यहाँ आते हैं, रहते हैं और ये जानते हैं। आप यहाँ पे कब से रह रहे हैं?
करीब चार साल हो गया ना।
बोलिए, देख के बोलिए ना।
चार साल से रह रहे हैं।
हाँ।
तो जितना भी पर्व त्योहार आता है, अभी दीपावली आया है, तो इसको घर की तरह ही एंजॉय करते हैं, कैसे कैसे मनाते हैं?
जैसे कि घर में बनता है होता है वैसे ही यहाँ भी बन रहा है। और क्या है,
इस मौके पे कुछ और भी कहना चाहते हैं? मतलब यहाँ आप रहते हुए टाइम हो गया, आपको चार साल का वक्त हो गया, तो क्या मतलब कुछ फ़र्क देखते हैं जो घर का और जो यहाँ का माहौल है, कुछ फ़र्क देखते हैं?
कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है।
हैं, इनसे हम जानते हैं यहाँ की व्यवस्थाओं के बारे में। मधु जी, ये बताइए, कितनी मुश्किलें आती हैं बच्चियों के साथ साथ बुजुर्ग को भी यहाँ पर रखने में और उनके साथ जो उनकी तमाम समस्याएं आती हैं, जो पर्व त्यौहार आता है, वो तमाम चीज़ों को यहाँ पे मनाने में?
बच्चियों के साथ ऐसी मुश्किलें तो नहीं आती हैं, लेकिन बुजुर्गों के साथ क्या होता है, जब वो लोग यहाँ आते हैं तो कुछ तो अंदर उन लोग के अंदर इतना दर्द होता है जो इस जगह एडजस्ट करने में उनको बहुत समय लग जाता है। सब थोड़ी सी डिप्रेशन में होती हैं। समय के साथ जब वो इस परिसर को अपना धीरे धीरे मान लेती हैं, अडॉप्ट कर लेती है, उसके बाद थोड़ा सा मुश्किल मेरा आसान हो जाता है।
बिल्कुल, तो आप समझ सकते हैं कि भले ही तमाम बुजुर्गों के पास, तमाम बच्चियों के पास शब्द ना हो कुछ कहने के लिए, लेकिन बखूबी महसूस किया जा सकता है कि जो घर की याद है, जो घर की टीस है, वो हमेशा इनको सताती है और हर वक्त इन्हें कहीं न कहीं अपनों की याद आती रहती है। देवघर के सरस कुंज से कैमरामैन राजेश कुमार के साथ News11 के लिए मैं विमलेंदु मिश्रा।